बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है बुधवार का, तारीख है 18 मई 2022, ज्येष्ठ कृष्ण तृतीया पर चंद्रमा वृश्चिक राशि और ज्येष्ठा नक्षत्र में रहेंगे। आज का शुभ अंक रहेगा दो, शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ दिशा रहेगी वायव्य यानी कि नॉर्थ वेस्ट। राहु काल रहेगा दोपहर बारह बजकर अठारह मिनट से दो बजे तक का। भद्रा रहेगी दोपहर को एक बजकर सत्रह मिनट से लेकर के रात में ग्यारह छत्तीस तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह नौ बत्तीस से लेकर के ग्यारह बजकर बावन मिनट तक। विशेष क्या है, ध्वज योग है और इसमें देवी ज्येष्ठा का पूजन किया जाएगा और हमारा विशेष उपाय भी देवी ज्येष्ठा से ही संबंधित है। बताएंगे आपको कैसे देवी ज्येष्ठा दुर्भाग्य से मुक्ति देंगी, उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं। राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज के साथ में कोई बड़ी खुशखबरी मिलेगी, लंबित काम में सफलता मिलेगी, छात्र प्रतियोगिता की तैयारी करेंगे, तरक्की के नए मार्ग खुलेंगे, दाम्पत्य मधुर रहेगा। उपाय ये करें कि तुलसी के पौधे पर रोली चढ़ाएं, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। दूसरी राशि वृष यानी टॉरस की बात करेंगे। दफ्तर में अधिकारी मदद करेंगे, पुराने विवाद का निपटारा होगा, कारोबारी लाभ होगा, कोई खुशखबरी मिलेगी, परिवार के साथ डिनर करने जाएंगे। उपाय ये करें कि कांच के बर्तन का इस्तेमाल करें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। दफ्तर के खास काम पूरे होंगे, स्वस्थ महसूस करेंगे, सामाजिक मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी, दैनिक काम में सफलता मिलेगी, घरेलू सुख में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि मूंग के दाने तिजोरी में रखें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। बात करेंगे राशि नंबर चार करके यानी कि कैंसर की। व्यस्तता बनी रहेगी, विचारों का विरोध होगा, नए काम में रुचि बढ़ेगी, आर्थिक मामलों में सोच समझकर फैसला लें, सेहत का आप पूरा ध्यान दें। उपाय ये करें कि हरे पेन से ममह लिखकर जेब में रखें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। कारोबारी निवेश में सतर्क रहें, मित्रों से गलतफहमी होगी, दफ्तर के काम में बाधा आएगी, घरेलू वातावरण खुशहाल रहेगा, धर्म कर्म में रुचि रहेगी। उपाय ये करें कि इच्छा अनुसार इलायची खाएं, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। काम मन मुताबिक पूरे होंगे, बच्चों के साथ आनंद करेंगे, बड़ा कारोबारी लाभ होगा, दफ्तर में नया प्रोजेक्ट मिलेगा, छात्र पूरा मन लगाकर पढ़ेंगे। उपाय ये करें कि उत्तर दिशा में पानी भरा पात्र रखें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी।
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। समय पर काम पूरे होंगे, कुछ समय पर काम पूरे होने में बाधा आएगी, व्यापार में लाभ होगा, खास लोगों से संपर्क से लाभ होगा, रोजगार सफल रहेगा, सेहत में उतार चढ़ाव रहेगा। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए चुग्गा रखें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। कारोबारी यात्रा के योग हैं, आर्थिक लाभ होगा, खास मुद्दे पर निर्णय लेंगे, पिछले काम में लाभ होगा, बेरोजगारों को नौकरी का प्रस्ताव मिलेगा। उपाय ये करें कि घर के उत्तर दिशा में दीपक रखें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। नवी राशि धनु यानी कि सजिटेरियस की बात करेंगे। कामकाज में परिजन सहयोग देंगे, नए स्रोत से लाभ होगा, आर्थिक पक्ष सुधरेगा, पुराने मित्र से भेंट होगी, कुमारों की शादी पक्की होने के योग हैं। उपाय ये करें कि तिजोरी पर चंदन से स्वास्तिक बनाएं, शुभ अंक पांच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। कारोबार सफल रहेगा, कार्यक्षेत्र में भागदौड़ रहेगी, आर्थिक स्थिति में उतार चढ़ाव रहेगा, सामाजिक काम में रुचि बढ़ेगी, दाम्पत्य में तालमेल रहेगा। उपाय ये करें कि चीनी मिट्टी के बर्तन का प्रयोग करें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। दफ्तर में सभी सहयोग देंगे, बड़ी खुशखबरी मिलेगी, मनोरंजन का आयोजन में मनोरंजन के आयोजन में भाग लेंगे, परिजनों के साथ धर्मस्थल पर जाएंगे, खर्चों में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि दाईं कलाई पर हरा धागा बांधें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। कलात्मक कार्यों में रुचि बढ़ेगी, दफ्तर में नया प्रोजेक्ट मिलेगा, कार्यक्षेत्र में तरक्की के योग हैं, योजनाएं सफल होंगी, मान सम्मान में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि गरीब कन्या को मिश्री दान करें, शुभ अंक पांच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। तो दोस्तों अब समय आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो दुर्भाग्य से मुक्ति दिलाएगा। देखिए ज्येष्ठा नक्षत्र है, ज्येष्ठ का ही महीना है और ऐसे में देवी ज्येष्ठा के पूजन का विधान है। तो क्या करें, देवी ज्येष्ठा का पूजन करें और देवी पर कांच की चूड़ियां चढ़ाएं और चढ़ी हुई जो चूड़ियां हैं ये पीपल के नीचे रख दें और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ह्रीम ज्येष्ठायै नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, दुर्भाग्य से निश्चित मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें आप ही का अपना चैनल astro tak. इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।